हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल Green Dreams में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कुछ वाटर प्लांट्स के बारे में जिसे आप घर पे इजीली लगा सकते हैं और उसकी फुल केयर के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि प्लास्टिक टब में LOTUS कितनी सुंदर तरीके से ब्लूम कर रहा है और उसके अलावा इसमें कुछ बर्ड्स भी प्रेजेंट हैं जो अभी नेक्स्ट डे में ब्लूम करेंगे और इसमें हमने कुछ वाटर कैबेज भी ऐड कर रखे हैं, आप देख सकते हैं। और फ्रेंड्स, हमारा जो नेक्स्ट टब है उसमें हमने वाटर LILY लगाए हुए हैं। इसमें काफ़ी सारे प्लांट्स जो है वाटर प्लांट्स एक साथ मिक्सड अप है। तो आइए देखते हैं इसमें कौन-कौन से वैरायटीज़ के प्लांट्स हैं। तो फ्रेंड्स, आप ये जो छोटे-छोटे एकदम फ्लोट करते हुए जो छोटे-छोटे पत्ते वाले प्लांट्स आप देख पा रहे हैं, ये वाले, ये कॉमन डकवीड है और ये जो येलो फ्लावर है ये फ्लोटिंग हार्ट है, ये काफ़ी ग्रुप्स में ब्लूम करता है। और ये जो बड़ी वाली लीफ है ये वाटर LILY की है, ये अभी ब्लूम नहीं हुआ है। वाटर LILY की अभी बर्ड्स प्रेजेंट है जो नीचे से धीरे-धीरे ग्रो कर रही हैं। और फ्रेंड्स, ये फ्लोरिडा बर हेड है, देख सकते हैं जिसकी लॉन्ग स्टेम्स है। और फ्रेंड्स, इसमें भी हमने वाटर कैबेज ऐड कर रखे हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि काफ़ी सारी स्पीशीज़ मिलके इसकी ब्यूटी को कितना ज़्यादा इन्हेंस कर रहे हैं, कितनी ग्रीनरी इसमें प्रेजेंट है। काफ़ी इजी टू केयर प्लांट से है और काफ़ी लो मेंटेनेंस में चल जाते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हमने इसको आयरन स्टैंड में रखा हुआ है, इसको हमने सपोर्ट के लिए यूज़ किया है। इसके नीचे से आप देख सकते हैं, ये आप कहीं भी रह रहे हैं, आप ऐसे प्लास्टिक टब में इसको इजीली ग्रो कर सकते हैं। ऐसे स्टैंड्स आपको अच्छे लगते हैं तो स्टैंड्स भी आप बनवा सकते हैं। ये 65 लीटर्स के प्लास्टिक टब से ये 2-3 साल से हमारे यहाँ पर प्रेजेंट है और काफ़ी अच्छे चल रहे हैं। तो फ्रेंड्स, इस साइज़ के टब में हमने 4 टू 5 इंचेस गार्डन सॉइल का यूज़ किया है और उसमें हमने कुछ कंपोस्ट भी मिला दिया था, काउडंग कंपोस्ट। आप देख सकते हैं इसमें ये जो गार्डन सॉइल है। आप जितना भी बड़ा यूटेंसिल या फिर कुछ भी ले, उसमें आप एक लेयर उसमें आप सॉइल की भी रखें, गार्डन सॉइल की। उसके अलावा फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि LOTUS में ये जो पत्तों में ये जो प्रॉब्लम आ रही है, इसमें जो इंसेक्ट्स लग रहे हैं, आप इसमें या तो इंसेक्टिसाइड स्प्रे कर सकते हैं या फिर आप जो लीव्स ख़राब हो रहे हैं उसको एकदम बॉटम से, एकदम बॉटम से आप इसको कट कर दीजिए, ऊपर से इसको ना ब्रेक करिए क्योंकि फिर उसका जो स्टेम है वो इसको पानी को ख़राब कर सकता है।
तो फ्रेंड्स देखिए, ऐसे आपको इनको ब्रेक कर देना है जो लीव्स ख़राब हो रहे हैं। और बाकी आप देख सकते हैं जो एकदम ब्यूटीफुल ग्रीन लीव्स है, ये अभी नए नए राइज हुए हैं। और जो पुराने वाले लीव्स है, इसमें देखिए इंसेक्ट्स लगे हुए हैं, इसमें आप स्प्रे भी कर सकते हैं। और जो लीव्स ख़राब हो चुके हैं आप उसको ऐसे एकदम बॉटम से ब्रेक कर दीजिए। और इसमें वैसा कुछ नहीं है कि आपको वाटर रेगुलरली बदलना है। कभी आपको वाटर में आ, कुछ ज़्यादा ख़राब होता हुआ दिख रहा है, पानी में से स्मेल आ रही है, तब तब आप इसके पानी को चेंज कर सकते हैं। बाकी ऐसी कोई प्रॉब्लम जनरली आती नहीं है। और आपको इसे प्रॉपर सनलाइट में रखना है अगर आप इसमें ब्लूमिंग देखना चाहते हैं। और इसमें आप लिक्विड फर्टिलाइज़र भी कभी-कभी ऐड कर सकते हैं। फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, अगर आप इसको प्रॉपर सनलाइट प्रोवाइड करते हैं तभी ये ब्लूम करेगा। ये वाटर कैबेजेस है, देखिए कितने ज़्यादा वाटर कैबेजेस इसमें प्रेजेंट है। एक देखिए इसके कैसे बेबी आउटग्रोथ्स हो रहे हैं, देखिए एक ही से इतने सारे बेबी आउटग्रोथ्स इसमें हो जाते हैं। और फ्रेंड्स ये हमारा एक और छोटा सा LOTUS पॉन्ड है। इसमें ये जो वाटर कैबेज है ये काफ़ी ज़्यादा मैसिव तरीके से फैल गए थे, उनको हमें हटाने पड़े, जिसने पूरे पॉन्ड को कवर अप कर लिया था। देखिए वो पीछे थोड़े से बचे हुए हैं। और ये फ्रेंड्स ये जो LOTUS है येलो कलर का LOTUS है, इसमें अभी कोई फ्लावर ब्लूम नहीं हुआ है। एक दो दिन पहले तक इसमें येलो LOTUS ब्लूम कर रहा था। और फ्रेंड्स आप देख सकते हैं वाटर लेटिस है, जिसको मैं वाटर कैबेज भी कह रहा था। आप देख सकते हैं कि कितना मैसिव तरीके से इसमें भर चुका है पूरा। फ्रेंड्स हमारे पॉन्ड ऐसे ही खाली पड़ा हुआ था तो हमने एक दो इसमें वाटर कैबेज डाल दिए थे और ये पूरा ग्रो हो गया, पूरा भर गया है इसमें। और फ्रेंड्स अगर आपके पॉन्ड में कोई फ़िशेस वगैरह है, आप इसको इसमें ना डालें, क्योंकि ये फ़िशेस को इसमें किल कर सकता है, क्योंकि उस उनको ऑक्सीजन प्रोवाइड नहीं हो पाएगी तो फ़िशेस जो है मर जाएंगी। तो आप इसमें फ़िशेस अगर है तो आप इसको इसमें ना लगाएं। अगर आपने इसे किसी और वाटर प्लांट्स के साथ लगाया है तो आप इसके ग्रोथ को लिमिटेड रखिए, इसको बार-बार कट करते रहिए और उसको पूरा फिलअप ना होने दीजिए। फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। कोई भी क्वेरी आपको आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। जाने से पहले लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching.